Hello guys, welcome back to my new videos में बात करने वाले हम NIFTY 50 के बारे में कि कैसा था आज का दिन, मार्केट ने कहाँ पे ट्रैप किया लोगों को और किस तरीके से मार्केट ने आज छोटा मोटा पैसा बनवाया, बिकॉज ज़्यादा ट्रेड तो आज बन नहीं पाए। क्यों नहीं बन पाए, कैसे नहीं बन पाए, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सो आप लोग को क्या करना है, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, इस पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले बताऊंगा, मैंने आप लोगों को आज 48,700 के नीचे बोला था BankNifty में जाने के लिए स्कैल्पिंग, वहाँ पे पहले ही अटेम्प्ट में 100 पॉइंट मिले, आप जाके देखोगे आपको समझ में आएगा। उसका हमने BankNifty में ट्रेड दिया जिसका प्रीमियम 390 से 480 गया मॉर्निंग में। उसके बाद हमने Nifty में एक ट्रेड दिया। उससे पहले ये देखो मैंने अपने ग्रुप में अब क्या बताया था, Friday market is a trappy market most of the time, so be careful always. और हमने फिर एक ट्रेड दिया जिसमें हमारा एसएल हंट हुआ 15 पॉइंट का, 146 पे एंट्री थी, 152 गया और उसके बाद वापस नीचे आ गया। काफ़ी टाइम सस्टेन किया, लेकिन हम कभी भी उतना टाइम किसी भी ट्रेड में नहीं रोकते हैं अगर हमारी तरफ मोमेंटम नहीं होता है तो। देन हमने एक और पुट साइड में ट्रेड दिया, 160 का प्रीमियम 190 गया और उसके बाद हमने कोई ट्रेड नहीं मेंबर्स को दिए। प्रॉफिट की बात करें तो आज प्रॉफिट लॉस दोनों है, 472 का लॉस, 1600 का फ़ायदा, profit loss, profit loss, profit. तो आप मिक्स दिन आज का दिन समझ सकते हो। अब ऐसा क्यों हुआ वो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, सो दैट आप लोगों को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आज आपने बहुत कुछ अपॉर्चुनिटी मिस कर दी है। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे तो आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी कि मार्केट में आज कंटिन्यूएशन नहीं था। ये देखो, ये है हमारी 5 मिनट की कैंडल, ठीक है। मार्केट ओपन होता है गैप डाउन, मार्केट ट्राई करता है ऊपर जाने का, और ये हमारा लास्ट रेजिस्टेंस था। मार्केट को यहाँ तक आना चाहिए था एटलीस्ट, लेकिन मार्केट पहले ही फॉल कर जाता है। फॉल करने के बाद मार्केट क्या करता है, इस लो को नहीं निकालता है, मार्केट यहाँ पे साइडवेज होके वापस अपसाइड चलना चालू कर देता है। तो जो बंदा यहाँ पे सोच रहा होगा पुट में जाने के लिए, या तो उसका एसएल चला गया होगा या फिर उसने लिया ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि लो को निकाला ही नहीं और मार्केट अगेन ऊपर चला गया। तो यहाँ पर हमने ट्रेड प्लान किया, वो हमारा बना नहीं, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्या हुआ, ये एरिया अगर आप यहाँ से फिब रिट्रेसमेंट लगाते हो तो हमारा कहीं ना कहीं यहाँ कहीं पे 50% का एरिया आता है। हमने अपने मेंबर्स को 50% के ऊपर ट्रेड प्लान करने को दिया भी और यहाँ पे 6-7 पॉइंट का मूव आया भी, प्रीमियम ज़्यादा मूव नहीं किए इस एरिया में। और फिर उसके बाद क्या होता है, एक शार्प सडन आपको एक और फॉल देखने को मिलता है। उसके बाद मार्केट फिर साइडवेज हो जाता है।
यहाँ पर हमने 30 पॉइंट का ट्रेड बनवाया अपने मेंबर्स को। तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे तो आपको क्या एक चीज़ देखने को मिलेगी, सिर्फ एक कैंडल फॉल, यहाँ पर किसी का पैसा नहीं बना होगा, जो पहले से पुट में बैठा होगा उसका ही बना होगा, नई एंट्री नहीं बन पाई होगी। मार्केट साइडवेज, मार्केट फिर से गिरता है, लेकिन जब दोबारा मार्केट गिरता है तो यहाँ पर देखो कितनी बड़ी विक्स बना देता है, यानी कि नीचे से कितना बड़ा रिजेक्शन आता है, ठीक है। तो कहाँ पर आप एंट्री करोगे, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमने अपने मेंबर्स को एंट्री कहीं यहाँ पर कराई थी और यहाँ पे 30 पॉइंट का मूव आया भी था, लेकिन किसी ने लिया ही नहीं, एक आध बंदे ने लिया, बाकी किसी ने नहीं लिया। और उसके बाद क्या होता है, मार्केट साइडवेज साइडवेज धीरे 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 नीचे की तरफ चलता है। यहाँ पे देखो बड़ी कैंडल वापस ऊपर, बड़ी कैंडल वापस ऊपर, बड़ी कैंडल वापस ऊपर, बड़ी कैंडल वापस ऊपर। तो यहाँ पे लोगों का या तो लॉस हुआ होगा जिसने सही एंट्री नहीं की होगी, अगर किसी ने एंट्री यहाँ कहीं पे की होगी पुट साइड में उसका प्रॉफिट हुआ होगा, किसी ने एंट्री यहाँ की होगी उसका प्रॉफिट हुआ होगा। तो आज का दिन काफ़ी मिक्स था, ये चीज़ जान के चलो। ओवरऑल अच्छा दिन नहीं था ऑप्शन बाइंग के लिए, क्योंकि कंटिन्यूशन में फॉल नहीं हुए, कंटिन्यूशन में फॉल चाहिए थे जो हमें देखने को नहीं मिला आज के दिन NIFTY 50 के अंदर। जिसने बना लिया होगा बहुत बढ़िया बात है, बट आज का दिन ओवरऑल काफ़ी हार्ड था। अब बात करें कि नेक्स्ट क्या कर सकते हैं, तो देखो मार्केट अपने सपोर्ट पर है 22,500 के, 22,500 का लेवल निकलते ही मार्केट के दो नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट एरिया है वो है 22,430 और 22,350। इन एरिया के लिए हम काम करेंगे। और अपसाइड की बात करें तो जब तक हमारा मार्केट इस एरिया यानी कि 22,600 के हम ऊपर नहीं आ जाते हैं तब तक हम कॉल साइड के लिए कोई प्लान नहीं करने वाले हैं। मार्केट में फॉल आया है तो हम उसी डायरेक्शन में बाकी की प्लानिंग करेंगे। सो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है मेरे से पूछ सकते हो। Thank you.